हे फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे बीसीए और BRI के बीच में जो E C S T ten Dresden का जो ये मैच होने वाला है। इस वीडियो के अंदर दोस्तों दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। भाइयों, आपको कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट ऑन पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ गाइज मैं आपको बताऊँगा कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर कंप्लीट दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और किसी आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हैं। सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स, सारे इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाला हूं। तो एक बार जो है दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप इस मैच के अंदर बेहतर से बेहतर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के team बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट ज़रूर कर लेना ताकि आने वाले और भी टी टेन मैचेस हैं, टी ट्वेंटी मैचेस जैसे वीडियो मैं अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा भाइयों और सारी मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया stats पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। दोस्तों आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और सबसे ज़रूरी बात है कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा भाइयों, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ना ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद फाइनल team आपको यहीं पर मिलेगा। अगर कोई भी चेंजेस होता है हमारे team में, कोई बदलाव आता है तो आपको हमारा फाइनल team यहीं पे आपको शेयर कर दिया जाएगा। तो जल्दी से ज्वाइन कर लें। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं ना, पहला कमेंट भी मैंने आपको लिंक पिन कर दिया है, आप आसानी से क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। I hope friends आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए अब stats की ओर आगे बढ़ेंगे। देखो ये जो मैच है रग्बी क्रिकेट ड्रेसडेन में ये मुकाबला होगा, इस सीरीज के सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं। और ये जो मैच है दोस्तों दोपहर बारह बजे ये मुकाबला पहला मैच देखने को मिलेगा और दोपहर दो बजे दोस्तों ये दूसरा मैच देखने को मिलेगा। और वहीं अगर पिच कंडीशन की बात करते हैं भाइयों तो सौ रन के आसपास एक एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर देखने को मिलेगा। दोस्तों अभी तक देखोगे ना थर्टी टू मैचेस इस ग्राउंड पर इस सीरीज के हो चुके हैं, जहां पे बारह मैचेस फर्स्ट बैटिंग team ने विन करा है और सेकंड बैटिंग team ने दोस्तों बीस मैचेस विन करते हुए आए हैं। यानी सेकंड बैटिंग team के देखोगे तो जब जीतने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं भाइयों, तो आपको क्या करना है, टॉस लॉजिक पे भी team क्रिएट करना है, टॉस तक का भी वेट करना है जी, क्योंकि जैसे ही टॉस यहाँ पे दोस्तों जो भी team टॉस जीतेगा बहुत ज़्यादा चांस है कि सबसे पहले बॉलिंग करेगा, क्योंकि चेजिंग करते हुए अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा मैचेस विन हुआ है। ठीक है, ये पहला लॉजिक है। एक चीज़ मैं आपको और इंटरेस्टिंग चीज़ बता दूँ, ठीक है, देखो कल मैंने वीडियो में आपको बताया था कि परसों जो दो मैचेस हुए थे, चार मैचेस हुए थे, जिसमें से तीन मैचेस चेजिंग करते हुए जीते थे, और मैंने आपको बताया था कि टॉस का वेट करना है और उसी लॉजिक पे team क्रिएट करना है, क्योंकि आपको विनिंग team बहुत हद तक आपको मिल जाएगा। ठीक है, और सेम अगर आप फॉलो किए होंगे तो आपको पता चला होगा कि कल के जो चार मैचेस हुए हैं इसी लॉजिक पे हुआ था, क्योंकि चार मैचेस में अगर आप देखेंगे तो चार के चारों मैचेस कल के चेजिंग करते हुए team ने जीता है। मैं आपको फिर से एक बार बता दूं, देखो ज़रूरी नहीं है लेकिन संभावना से ही दोस्तों यहाँ पे आपको team बनाना है, ठीक है। तो ज़्यादा चांसेस है कि जो भी team टॉस जीतेगा सबसे पहले बॉलिंग करने का निर्णय ले सकता है। तो अब चलिए अब stats की ओर आगे बढ़ेंगे। बीसीए के जो team है चार मैचेस अभी तक खेले हैं, जिसमें से तीन मैचेस फर्स्ट बैटिंग team ने विन करा है और एक मैचेस लॉस, यहाँ पे चार मैचेस दोस्तों तीन मैचेस इन्होंने विन करा है बीसीए के team और एक मैच लॉस करते हुए आए हैं। लेकिन बीआरआई के team की बात करते हैं भाइयों, तो इन्होंने चार मैच के अंदर दो मैचेस विन करा है और दो मैच लॉस करते हुए आए हैं बीआरआई की team. देखो दोनों ही team काफ़ी मजबूत team है, ध्यान रखना आपको दोनों ही team के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को अपने team के अंदर आपको लेने होंगे। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर को ध्यान से देखते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले शुभम पटेल से, जो team के आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे दोस्तों। लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए ट्वेंटी टू रन स्कोर कराया, फिर यहाँ पे सोलह रन, फिर आठ रन, फिर थर्टी फाइव रन बनाए हुए हैं दोस्तों। लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो 81 रन बनाया हुआ है। ये team के ओपनर बल्लेबाज है और एज ए ओपनर बैट्समैन को अपने team के अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, जो आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे दोस्तों। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे आशीष के बारे में, team के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर पाँच रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर यहाँ पे बैटिंग से फ्लॉप था लेकिन बॉलिंग से एक विकेट निकाला है और लास्ट मैच के अंदर इनको कोई विकेट नहीं मिला है, लेकिन ये फर्स्ट राउंड पे बैटिंग के साथ साथ भाइयों आपको दो ओवर तक कन्फर्म बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो इन्हें भी अपने team के अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। ये दोनों के दोनों बहुत शानदार पिक रहेंगे, इन दोनों को ज़रूर ट्राई करना है आपको। बाकी सनाउल्लाह की बात करेंगे, ये team के ओपन करने के लिए आए थे दोस्तों बीसीए की team की तरफ से पहले मैच के अंदर, जहां पे ओपन करते हुए एक रन बनाए थे, फिर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए तीन रन बनाए हैं, फिर ट्वेंटी थ्री रन स्कोर कराया फोर्थ राउंड पे खेलते हुए। देखो फॉर्म पे नहीं है, इस वजह से इनको थोड़ा लेट बैटिंग दिया जा रहा है अब, क्योंकि पहले मैच के अंदर ओपन करा, फिर एक नंबर, फिर चार नंबर पे खेलने के लिए आ रहे हैं। बाकी सदनान की बात करेंगे, team के सेकेंड राउंड पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर दो रन प्लस एक विकेट, फिर थर्टी नाइन रन प्लस यहाँ पे तीन विकेट निकाले हैं, फिर चौंतीस रन प्लस दो विकेट, फिर यहाँ पे दो विकेट निकाले हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो सेवेंटी फाइव रन प्लस आठ विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों। प्लेयर बहुत मजबूत है और इन्हें ज़रूर ट्राई करना अपनी team के अंदर आप। बाकी मुगिल जो कि team के पाँच नंबर पे बैटिंग करा है, पहले मैच के अंदर राइट हैंड बैटिंग करे थे दोस्तों, जहाँ पे चौदह रन स्कोर कराया, फिर ओपन करने का मौका तीनों मैच के अंदर मिला है, जहाँ पे चार रन, फिर दस रन, फिर बाईस रन स्कोर करा है। ओवरऑल पचास रन बनाए हैं। बाकी बात करेंगे दोस्तों वेंकटेश के बारे में, team के थर्ड डाउन पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर छः रन, फिर बारह रन, फिर आठ रन स्कोर करा, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। शिवा जो कि छः नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर दो रन, फिर जीरो रन, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहा था, इन्हें आप ड्रॉप कर सकते हैं। अकेला की बात करेंगे, चार नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, दूसरे मैच के अंदर दो रन स्कोर करा है, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है तो इन्हें आप ड्रॉप कर सकते हैं।
मोहम्मद मुस्तफ़ा जो कि दोस्तों पहले मैच के अंदर 37 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर एक यहाँ पे एक विकेट दूसरे मैच के अंदर, फिर चार विकेट निकाले थे और लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रहे। लेकिन ध्यान रखना ये जो प्लेयर है दोस्तों बीसीए की team की तरफ से दो ओवर तक कंफर्म बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। शिवा की बात करेंगे, पहले मैच के अंदर एक रन प्लस दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो एक रन प्लस छः विकेट पूरे इस टूर्नामेंट के अंदर निकाले हैं। team के बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है, तो इन्हें भी जरूर ट्राई करना है। बाकी मोहन राज, ये दोस्तों पहले मैच के अंदर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, फिर एक विकेट, एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं। ओवरऑल अगर आप चेक करेंगे तो चार विकेट निकाल चुके हैं दोस्तों बीसीए की team की तरफ से, ये भी बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है। जान की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर बैटिंग से फ्लॉप, बॉलिंग से तेरह रन स्कोर करा है। यहाँ पे दूसरे मैच के अंदर बैटिंग से तेरह रन स्कोर करा है और लास्ट मैच के अंदर सेकंड राउंड पे खेलते हुए ट्वेंटी सिक्स रन बनाए हैं। ओवरऑल देखोगे फोर्टी नाइन रन स्कोर करा है, दो ही मैचेस अभी तक खेले हैं। अगर खेलते हैं इस मैच के अंदर ध्यान रखना आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। तो ये बीसीए का रिकॉर्ड है भाई जो आप देख रहे हैं, ऑलमोस्ट आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा बीसीए के team के तरफ से भी। इसमें से आपको जिनका बैटिंग ऑर्डर बेटर लग रहा है, जिनका रिकॉर्ड शानदार है, अपने team के अंदर ट्राई कर सकते हो। लेकिन BRI के भी बैटिंग ऑर्डर आप देख लें प्लेयर्स का। मोहित नेगी जो कि team के ओपन कर रहे हैं, ठीक है, तीन मैचेस खेला अभी तक इन्होंने, लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे। पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे पंद्रह रन, फिर यहाँ पे एक रन। team के ओपनर बैट्समैन है दोस्तों, तीनों मैच के अंदर आप एक रिकॉर्ड देख सकते हैं। साद अली जैन team के ये भी ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर थर्टी फाइव रन, फिर बीस रन, फिर थर्टी सेवन रन। ओवरऑल दोस्तों नाइन्टी टू रन स्कोर करा है। शनिश गोयल team के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर पाँच रन, फिर forty nine fifty nine run. Overall देखोगे तो एक सौ चौदह रन स्कोर करा है। मोहन की बात करेंगे, team के सेकेंड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर तीन रन, फिर सोलह रन प्लस एक विकेट, फिर एक रन को विकेट नहीं मिला है। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो बीस रन बना के एक विकेट निकाल चुके हैं। विशाल ये दोस्तों थर्ड डाउन पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर दस रन, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहा था, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं था, आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। वलीद अहमद फोर्थ राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर बैटिंग से फ्लॉप, बॉलिंग से भी फ्लॉप रहे हैं, फिर चार रन प्लस दो विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, ये भी दो बार तक कंफर्म गेंदबाजी करेंगे। हर्षा की बात करते हैं दोस्तों, ये जो पहले मैच के अंदर 16 रन स्कोर करा, विकेट नहीं मिला, फिर 8 रन, आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। गुरप्रीत सिंह पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर एक विकेट निकालें, ये भी team के दो बार तक कंफर्म गेंदबाजी करेंगे। राइट आर्म फास्टर बॉलर है भाइयों। सौरभ ये पहले मैच के अंदर पाँच रन को विकेट नहीं मिला, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहे थे और लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाले। हिमांशु की बात करेंगे, हिमांशु हिमांशु की राइट आर्म फास्टर बॉलर है, पहले मैच के अंदर दस रन, फिर एक विकेट निकाले हैं दूसरे मैच के अंदर। आयुष पांडे ये दोस्तों पहले मैच के अंदर फ्लॉप रहे थे, लेकिन दूसरे मैच के अंदर एक विकेट निकाले और लास्ट के जो खिलाड़ी दोस्तों कुमार घोष, इन्होंने एक ही मैचेस खेला है जो कि एक ओवर की गेंदबाजी में चौदह रन खर्च किए थे और एक विकेट निकाले थे।
ध्यान रखना अगर इस मैच के अंदर लाइनअप में ये बंदा रहता है तो आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो ये रिकॉर्ड है दोस्तों BCA और BRI का। देखो जो बैटिंग ऑर्डर आपने इस मैच के अंदर देखा ना, ऑलमोस्ट आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो इसमें से जिसका भी रिकॉर्ड बेटर लग रहा है दोस्तों, प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को देखते हुए, stats को फॉलो करते हुए अपने team में आप प्लेयर्स को ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है बिफोर लाइनअप, चलिए उस team की ओर आगे बढ़ते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेंगे। एस पटेल को मैं ट्राई करूंगा, BCA की team की तरफ से ये बेस्ट रहेंगे दोस्तों। और यहाँ पे एस अली जैन को मैं लेने वाला हूँ। ये दो विकेट कीपर के जो प्लेयर आप देख रहे हैं ना, ये दोनों के दोनों दोस्तों ओपन करने के लिए आते हैं, बहुत शानदार ऑप्शन रहेगा और इस वजह से मैं इन दोनों को अपने team के अंदर ट्राई कर रहा हूँ। ठीक है, बैटिंग में चेक करते हैं तो मैंने तीन बैट्समैन को ले रखा है। BCA की team की तरफ से इनका रिकॉर्ड बहुत शानदार है भाइयों, बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। एम नेगी को मैं ट्राई करूँगा और एस गोयल, इन तीनों का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों इस सीरीज, इस सीरीज के अंदर बहुत बढ़िया खेला है और इस वजह से मैं इन तीनों को ट्राई कर रहा हूँ। दोस्तों वहीं ऑलराउंडर में देखेंगे तो मैंने तीन ऑलराउंडर को ले रखा है, जिसमें से BCA के team की तरफ से ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे शानदार पिक रहेगा। मैं यहाँ पे दोस्तों आशीष को ट्राई कर रहा हूँ और यहाँ पे इनको वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई करूँगा। ये भी बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग करने के लिए आते हैं, फास्टर गेंदबाज है। मैं इन तीनों को ट्राई करता हूँ। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में मुझे कुछ खास ऑप्शन नहीं लग रहा है, लेकिन बॉलिंग में ऑप्शन है। तीन बॉलर को मैंने ले रखा है, जिसमें से दोस्तों यहाँ पे BCA के team की तरफ से अगर आप देखेंगे तो ये दो गेंदबाज है जो दो के दोनों के दोनों कंफर्म दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। और वहीं अगर आप देखेंगे BRI की team की तरफ से तो डब्ल्यू अहमद को मैंने ट्राई कर रखा है, ये भी team के दो ओवर तक कंफर्म बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। यहाँ पे अगर आप चाहें दोस्तों तो यहाँ पे एच हिमांश को ले सकते हैं, ये भी team के दो ओवर गेंदबाजी करेंगे। जी सिंह भी team के बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है, तो इन दोनों को अगर आप चाहें तो ट्राई कर सकते हो। ठीक है, तो ये चेंजेस अगर आप चाहें तो अपने साइड से एक दो प्लेयर कर सकते हैं। बाकी team प्रीव्यू कुछ इस प्रकार का रहा है भाइयों, जिसमें से कैप्टनसी के लिए मैं इनको ट्राई करूंगा और वाइस कैप्टनसी के लिए इनके साथ जाने वाला हूं, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। तो ये मेरे साइड से team है, इसमें अगर आपको एक दो प्लेयर अपने साइड से चेंजेस करने हैं तो बिल्कुल आपने जो वीडियो में बैटिंग ऑर्डर देखा है, stats को फॉलो करा है, उसके बेसिस पे आप एक दो प्लेयर अपने साइड से ज़रूर चेंज करना। I hope आपको इस वीडियो के अंदर काफ़ी कुछ जानकारी मिला होगा इस वीडियो इस मैच से रिलेटेड। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thanks for watching.